हम लोग जब देश की राजनीति की बात करते हैं और देश के राजनेताओं की बात करते हैं तो उसमें एक नाम सबसे ज़्यादा जो चर्चा में रहता है वो है नीतीश कुमार, जो वर्तमान में बिहार के मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में जानेंगे, इनकी कहानी देखेंगे। लेकिन मैं अब देखिए, जब नीतीश कुमार को देखता हूं और इनकी मुख्यमंत्री की कुर्सी को देखता हूं तो वो कहानी याद नहीं आ जाती है बचपन की, कि आपने देखा होगा कि जिसका बैट और बॉल रहता था वो हमेशा बैटिंग करता था, कुछ भी हो जाए। तो नीतीश कुमार का वैसा ही हाल है, वो किसी से भी गठबंधन करें, कुछ भी हो, बिहार में मुख्यमंत्री बनना उनका तय रहता है। चाहे वो बीजेपी के साथ गठबंधन करें, आरजेडी कांग्रेस के साथ गठबंधन करें, मुख्यमंत्री वो ही रहेंगे। तो एक बार पहले आप लोग कुछ पिक्चर्स देख लीजिए। ये नीतीश कुमार, ये आप देखिए इनकी पत्नी की फोटो आप लोग दिखाई दे रही है, ये नीतीश कुमार, ये आप देखिए नीतीश कुमार के बेटे हैं। एक बार आप लोग बिहार को देख लीजिए, उसके बाद हम लोग चलते हैं इनके बारे में बात करते हैं। तो ये आप देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है, ये बिहार देखने को मिल रहा है। पटना इसकी राजधानी है, इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल से लगती है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है इसकी। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 243 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका बिहार फैला हुआ है। अगर इनके वास्तविक नाम देखें तो नीतीश कुमार इनका वास्तविक नाम है, नीतीश नीतीश कुमार, और इन्हें मुन्ना के नाम से जानते हैं, सुशासन बाबू के नाम से भी जानते हैं। नीतीश कुमार का नीतीश या नीतीश, नीतीश कुमार का जन्म 1 मार्च 1951 में हुआ था। बख्तियारपुर बिहार भारत में इनका जन्म हुआ था। हिंदू धर्म से हैं और अनुसूचित जनजाति जो कुर्मी जाति है ना, उसी से आते हैं। जाति धर्म इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप देखते हैं कि हमारे देश में जब भी किसी व्यक्ति की बात होती है तो उसकी जाति और धर्म पहले देखा जाता है। इनके पिता का नाम कविराज राम लखन सिंह आयुर्वेद थे और इनकी मां का नाम परमेश्वरी देवी। और आप देखिए इनकी पत्नी की बात करें, स्वर्गीय मंजू कुमारी सिन्हा एक शिक्षक थी, 1973 से 2007 तक रही और 2007 में उनकी डेथ हो गई थी। इनके बेटे का नाम निशांत कुमार है। नीतीश कुमार की शिक्षा की बात करें तो इन्होंने श्री गणेश हाई स्कूल बख्तियारपुर पटना से की हुई है। विश्वविद्यालय बिहार कॉलेज ऑफ अभियांत्रिकी पटना साइंस कॉलेज से इन्होंने की हुई है। स्नातक विद्युत अभियांत्रिकी बीएससी इलेक्ट्रिक इंजीनियर हैं, इंजीनियर हैं ये। और जो आप देखते हैं जेपी आंदोलन हुआ था ना, वहीं से निकले हुए हैं सब नेता, लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार।
इनकी भारतीय जनता भारतीय राजनेता हैं, जनता दल संयुक्त जेडीयू से जुड़े हुए हैं। इनके अगर राजनीतिक यात्रा की बात करें तो 1971 में राम मनोहर लोहिया की युवा शाखा समाजवादी युवा जनसभा के सदस्य बनते हैं। 1974 में जेपी आंदोलन में शामिल होने पर उन्हें आंतरिक सुरक्षा अधिनियम के तहत गिरफ्तार किया जाता है, जेल भी जाना पड़ता है। 1975 में आपातकाल के समय इनकी गिरफ्तारी होती है, जब इंदिरा गांधी के समय आप देखिए राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था ना, उसी समय की बात हो रही है। 1985 में वो बिहार विधानसभा के सदस्य बनते हैं, विधायक बनते हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है, विधायक बनना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और ये चुनाव करवाता कौन है? भारतीय निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। और आपको मालूम होना चाहिए कि संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। उन्नीस सौ नवासी में बिहार में जनता दल के महासचिव नियुक्त किए गए, साथ ही पहली बार संसद सदस्य के रूप में चुने गए, यानी कि लोकसभा सदस्य की बात हो रही है। और लोकसभा सदस्य की बात करें तो इसका चुनाव भी डायरेक्ट मतदाताओं के द्वारा होता है, इसमें भी आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए। 1990 में वो केंद्रीय कृषि और सहयोग सहयोग राज्य मंत्री बनते हैं। 1999 में वो केंद्रीय भूतल परिवहन मंत्री बनते हैं। सन 2000 में वह केंद्रीय कृषि मंत्री बनते हैं। वह पहली बार केवल 8 दिन के लिए बिहार के मुख्यमंत्री भी बने, क्योंकि वह बहुमत साबित नहीं कर पाए थे पहली बार। 2001 में वह केंद्रीय रेल मंत्री बनते हैं। 2005 में उन्होंने भाजपा के समर्थन से दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। 2010 में वो तीसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी उन्होंने। 2014 में भाजपा के साथ गठबंधन तोड़ने पर उनकी पार्टी को लोकसभा में चुनाव में करारी हार का सामना करना पड़ा था, जिसके कारण उन्होंने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। और आप लोगों को मालूम होगा, ये उस समय की बात हो रही है जब इन्होंने मोदी का साहब का विरोध किया था और अलग हो गए थे एनडीए से। एनडीए देखिए, जिसमें बीजेपी मुख्य दल है, उसके सहयोगी दलों को मिलाकर एनडीए कहते हैं। 2015 में इसी वर्ष उन्हें बिहार के पांचवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई और वह गठबंधन सरकार थी जिसमें लोकप्रिय रूप से महागठबंधन नाम दिया गया, जिसमें राष्ट्रीय जनता दल, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और जनता दल संयुक्त शामिल थी। 2017 में उन्होंने महागठबंधन तोड़ दिया, आरजेडी कांग्रेस यानी कि लालू प्रसाद यादव की पार्टी से अलग हो गए और 27 जुलाई 2017 को भाजपा के समर्थन से बिहार के छठे मुख्यमंत्री के रूप में शपथ इन्होंने ली। 2022 में आप देखते हैं कि बिहार में जारी सियासी संकट के बीच नीतीश कुमार ने 9 अगस्त 2022 को बिहार में भाजपा के साथ अपना गठबंधन समाप्त कर दिया और राज्यपाल फागू चौहान को मुख्यमंत्री पद से अपना इस्तीफा सौंपने के बाद 160 विधायकों के समर्थन का प्रस्ताव पद प्रस्तुत करके बिहार में दोबारा से सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया था इन्होंने और मुख्यमंत्री बन गए थे। 2000 बीस में जो लोग, जो विधानसभा चुनाव हुए थे ना बिहार में, उसमें भी आप देखें यही मुख्यमंत्री चुने गए थे। इनकी पार्टी तीसरे स्थान पर रही थी, फिर भी आप देखें मुख्यमंत्री यही बने थे। आगे की राजनीतिक सफर क्या रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं और आप देखते हैं, कहते हैं कि इन्होंने जो काम किए शराबबंदी को लेकर देख लीजिए तो महिलाओं में काफ़ी इन्हें पसंद किया जाता है और वोट भी इनकी पार्टी को महिलाएं ज़्यादा देती हैं और भ्रष्टाचार के ज़्यादा आरोप भी नहीं है, एक साफ छवि है, इनके पारिवारिक कोई आरोप नहीं लगता है। तो एनडीए द्वारा प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी के नाम की घोषणा के बाद 2014 आम चुनाव से पहले नीतीश कुमार ने भाजपा के साथ अपना गठबंधन तोड़ दिया था। 2015 में लालू प्रसाद और कांग्रेस के साथ गठबंधन से बिहार में चुनाव में आलोचना में रहे थे। बिहार चुनाव के दौरान एक तांत्रिक से मिलने की वीडियो वायरल होने पर भी वो विवादों में रहे थे। 2010 में उनके द्वारा उत्पादक मंत्री जमशेद अशरफ को बर्खास्त करने के बाद अशरफ ने उन पर आरोप लगाया कि वह शराब पर करों की चोरी में शामिल हैं, जिसके कारण 500 करोड़ रुपए के राजस्व का नुकसान हुआ। बिहार के मुख्यमंत्री की नियुक्ति और बर्खास्तगी में जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार पर विवाद इस पर टिप्पणियां भी की थी। और आप देखेंगे राजद और कांग्रेस के साथ गठबंधन तोड़ने पर उन्हें 24 घंटे में बिहार में सरकार बनाई और भाजपा का समर्थन लिया था। उस समय भी आप देखते हैं कि ये चर्चा में रहे थे। तो इस तरह से आप देखते हैं कि इनके साथ विवाद भी जुड़े रहते हैं। तो ये कहानी है नीतीश कुमार की, एक शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं, जो मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है। इसमें हम लोग सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में एक एक करके जानते रहेंगे। किसी और के बारे बारे में जानने की आपकी दिलचस्पी है तो नाम आप लोग उसका नीचे बता सकते हैं, ठीक है।